दोस्तों, क्या आपको पता है? एक ऐसी psychological trick है जिसकी मदद से आप चुटकियों में ये पता लगा सकते हो कि सामने वाला इंसान जूट बोल रहा है सच आपने लव और प्यार ये शब्द शायद लाखो बार सुना होगा लेकिन क्या आपको पता है? इसका रियल मतलब सिर्फ कुछ ही लोग जानते हैं क्या आपको पता है? लेजिनेज यानि आलस एक अच्छी निशानी होती है जो आपकी ग्रोथ करता है और तो और कॉलरोफोबिया एक ऐसा फोबिया है जिसमें लोगों को जोकर से डर लगता है ऐसे ही amazing facts आप आज जानेंगे So, fact number 10. सच और जूट का पता लगाना दोस्तो, आज के इस uncertain जमाने में ये पता लगाना बहुत ही मुश्किल है कि कोई जूट बोल रहा है या सच बोल रहा है लेकिन क्या आप जानते हैं? एक psychological trick की मदद से आप ये पता लगा सकते हैं कि कोई जूट बोल रहा है या सच बोल रहा है और वहीं दूसरी तरफ, जो इनसान बिना सिर हिलाया या कोई इशारा करे और एकदम stable होके बाते करता है तो उसके जूट बोलने के chances सबसे जादा होते हैं इसके अलावा psychology के हिसाब से जो इनसान बहुत जल्दी जल्दी बाते करता है वो अक्सर अपने दिल में grudges रखता है और ऐसे दिखाता है कि जैसे वो आपका बहुत अच्छा दोस्त है आपने हर किसी से सुना होगा कि हमें सब चीजों को importance देनी चाहिए और उसे साकार बनाती है psychology के मताबिक ये तीन चीज़े ही इनसान को असल खुशी देती है जब इनसान के अंदर self confidence नहीं होता है या फिर उसके पास family और अच्छा career नहीं होता है तो वो सबसे ज़दा बरबाद मैसुस करता है जो लोग इन तीन चीजों को importance ना देकर बाकी चीजों पर focus करते हैं वो कभी खुश नहीं रह पाते हैं क्योंकि अच्छे कपड़े तो आपको कुछ दिन तक खुशी देते हैं लेकिन उनसे सारी जिंदगी नहीं करती है इसलिए दोस्तों आपको हमेशा अपने आपको अपनी फैमिली को और अपने करियर को एहमियत देनी चाहिए जब आप इन तीनों चीजों को importance देंगे तो बाकी चीज़े अपने आप सेटल होने लग जाती है क्या आप जानते हैं कि दुश्मनी का असल मतलब आखिर क्या होता है दोस्तों दुश्मनी सिरिफ वो नहीं होती है जो किसी को मारने या किसी को बुरा कहने से होती है बलकि दुश्मनी बहुत तरिके होती है लोग तो अक्सर एक दूसरे से अच्छे लुक्स और अमीरी की वज़े से भी दुश्मनी कर लेते हैं। अब तो हाल कुछ ऐसा है कि लोग अपने ही रिष्टेदारों की कहम्याभी से जलने लगे हैं और मन ही मन दुश्मनी पाल लेते हैं। इसके अलावा psychology के मुताबिक अगर आप कभी सच बोलते हैं या किसी के सामने अपना point of view रखते हैं या फिर किसी को समझाते हैं कि वो गलत है तो इस तरह की situation में भी लोग आपको दुश्मन मानने लगते हैं। तब भी ऐसा कहा जाता है आपके parents के अलावा आपका कोई भी सगानी होता है। वैसे psychology के मुताबिक हमेशा सच और सही का साथ देने से आपके दुश्मन तो बहुत बनते हैं। लेकिन आपको inner satisfaction रहता है कि आप सब कुछ सही कर रहे हैं। आप रोज कपड़े पहनने से पहले अपनी अलमारी में से कपड़े निकाल कर सलेक्ट करते होंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं कपड़े सलेक्ट करने के पीछे भी एक psychological reason होता है। जी हां ये बिल्कुल सच है। आप रोज किस तरह की कपड़े पहनते हैं इससे आपका मूर पता चल जाता है। अच्छे कपड़े पहनना और अच्छा दिखना सबी को पसंद होता है। लेकिन क्या आपने नोटिस किया है। जब आप बहुत खुश होते हैं, तो अकसर अपनी पसंदीदा ड्रेस पहनते हैं। और वही दूसरी तरफ, जब आपका मूर अच्छा नहीं होता है, तो आप कुछ भी casual सा निकाल कर पहन लेते हैं। psychology के मताबिक कपड़े, इंसान की खुशी को जाहिर करने का एक तरीका होता है। यही वज़े, जब कोई मर जाता है, तो साधा और सिंपल कपड़े पहने जाते हैं। और जब किसी की शादी होती है, तो रंग बिरंगे कपड़े पहने जाते हैं। लेकिन आपने इस बात पर कभी गौड नहीं किया होगा। आज की modern जमाने में हम सभी male और female के बीच equality की बाते करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हम लड़कों से ये भी उमीद करते हैं कि वो कभी भी रोए ना। क्या आपको ऐसा सही लगता है। इसके अलावा आपने नोटिस क्या होगा कि boys की तुलना में girls बहुत जल्दी emotional हो जाती हैं और रोने लगती हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि boys इतनी जल्दी क्यों नहीं रोते हैं। जबकि feelings तो boys और girls दोनों में equally ही होती हैं। चलिए हम आपको पताते हैं। असल में दोस्तों इसके पीछे भी psychology होती है। दरसल psychology के मताबिक लड़कों को biological ही naturally emotions को handle करना आता है। और लड़कों के अंदर अपने आसूं को रोकने की quality भी होती है। इसके अलावा अगर आप गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि हम सभी लड़कों से ये उम्मीद करते हैं कि वो कभी रोय नहीं। हमारे society का मानना है कि रोने वाले लोग कमजोर होते हैं। और ये सोच बचपन से ही लड़कों के दिमाग में डाल दी जाती है। जिस वजय से लड़के बचपन से ही खुद को emotionally strong बना लेते हैं। जबकि psychology के हिसाब से रोने का किसी के कमजोर या मजबूत होने से कोई relation नहीं होता है। बलकि psychology के मताबिक रोने से दुख कम होता है और इनसान refresh हो जाता है। आज की इस दोड़ भाग बरे जिंदेगी में भी अधिकतर लोगों को बहुत आलस आता है। हमारे बड़े हमें हमेशा कहते हैं कि बच्चों में तो फुर्ती होनी चाहिए। तुम इतने यंग होने के बाद आलस कैसे दिखा सकते हो। लेकिन दोस्तो क्या आप जानते हैं। साइकलोजी के मताबिक Laziness टीनेज उमर के हिस्से का एक पार्ट होती है। साइकलोजेस का मानना है कि आलस पन असल में Teenagers की Growth का ही एक Sign होता है। इस Laziness की पीछे असल में बहुत सी वज़े होती है। जैसे स्कूल की ठकावट और पढ़ाई का प्रेशर, वहीं दूसरे तरफ बड़े लोगों को लगता है कि टीनेजर्स हमेशा खाली और टैंचन फ्री होते हैं, इसलिए उन्हें हमेशा फ्रेश और फुर्तीला रहना चाहिए, जबकि स्टडीज के मुताबिक 14 से 22 साल के उमर के लोगों को सबसे ज़्यादा टैंचन होती है, जैसे स्टडीज, लव, करियर और फेम, इसलिए दोस्तों, आपको टीनेजर्स को आलसी कहने की जगए, उन्हें हमेशा मोटिवेट करना चाहिए, जब कोई भी चीज हमारे फिवर में होती है, तो हमें बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब यही चीजें कोई और हमारे साथ करता है, तो हमें बहुत बुरा लगता है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा ही कि ऐसा क्यों होता है, दरसल दोस्तों, साइकोलोजी के मताबिक जब कोई इनसान खुद किसी बात की जिद, किसी चीज के लिए गुसा, को हो सही है, और बाकी सब गलत है, और वहीं जब कोई दूसरा इनसान ऐसा करता है, तो उसे इरिटेशन होने लगती है, अब आपको समझा रहा होगा, कि इनसान अपने लिए तो सारी सहुलित रखता है, लेकिन किसी और को ऐसा नहीं करने देते हैं, जैसे एक्जाम्स में ची होता है, वो हमेशा आपको दुख देता रहता है, लेकिन ये सच नहीं है, साइकोलोजी के मताबिक इमोशनल पेन ज्यादा से ज्यादा सिर्फ बारा दिन तकी रहता है, वो तो इनसान खुदी उस बात को बार बार याद करते हुए और सोचते रहते हैं, कि उसने हमें जिससे बाते याद करकर के हो रहा होता है, अगर आप इस इमोशनल पेन से छुटकारा पाना चाहते हैं, तो आपको उस बात को भूलना होगा, जिससे आपको तकलिफ हो रही है, नमबर टू, कोलरोफोबिया, इनसानों को बहुत सी चीजों से डर लगता है, और हर एक डर क अपना एक पर्टिकुलर नाम होता है, ये डर किसी भी चीज़ का हो सकता है, चाहे वो भीड से लगे या फिर किसी फनी से धिक रहे जोकर से लगे, क्या आप जानते हैं, जोकर से लगने वाले डर को असल में कोलरोफोबिया कहते हैं, ये एक ऐसा साइकोलोजिकल डर होता ह जिसमें लोगों को जोकर से बेहट डर लगता है, आपको जानकर हैरानी होगी, कि जिसको भी ये फोबिया होता है, उन्हें जोकर देखने और बलकि जोकर के बारे में सोचने से भी डर लगता है, और तो अगर कोलरोफोबिया वाले लोग जोकर को देख भी लेते हैं, तो उन्हें stress होने लगता है और fever तक आ जाता है ऐसा माना जाता है कि यह डर बचपन के बुरे experiences की वज़े से लोगों को होता है और कई बार इस तरह के फोबियास genes से भी transfer हो जाते हैं प्यार के मायने सबी लोगों के लिए अलग-अलग होते हैं कोई इनसान care करने को प्यार कहता है तो कोई किसी के understanding को प्यार समझता है इसके अलावा एक प्यार वो भी होता है जब आपको कोई बिना वज़े ही बहुत अच्छा लगता है लेकिन क्या आप जानते हैं प्यार के पीछे भी एक psychological reason होता है जी हां ये सच है असल में जब आप इसी के तरफ attract होते हैं तो आपकी body में एक chemical reaction होता है जिससे इनसान को सामने वाले की आवाज, looks, actions और smell बहुत अच्छी लगने लगती है जिसके बाद इनसान को लगता है कि काश ये इनसान मेरी जिन्दगी का हि देखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके all notification bell को on कर दो ताकि हमारी फीचर वीडियो का notification सबसे पहले आपके पास आए, so till then keep learning, keep growing